sports से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Tak, आपके साथ मैं हूं सईद अंसारी और हमारे साथ हैं हमारे cricket expert Nikhil Chopra ji. बहुत धन्यवाद और स्वागत निखिल जी आपका। वर्ल्ड कप से पहले विदेश में कल Team India का अपना आखिरी मुकाबला है। न्यूजीलैंड के साथ होने वाली इस भिड़ंत पर T20 series का परिणाम भी टिका हुआ है। जीतने वाली टीम के नाम सीरीज होगी। भारत कभी भी न्यूजीलैंड में T20 series नहीं जीता, मगर पिछले मैच से मिले मोमेंटम की वजह से जोश में भारतीय खेमा है और कल का मैच जीतकर हम सीरीज जीतने की पूरी उम्मीद कर रहे हैं।
Finishes it in style. He will also finish 40 not out off just 28 deliveries. India dominant tonight. They went 1-0 down in Wellington.
हमारे साथ हमारे cricket expert Nikhil Chopra ji हैं। निखिल जी, लगता है आपको कि कल सीरीज तो हम जीत ही रहे हैं और हम इसलिए कह रहे हैं कि मोमेंटम हमारे साथ है और कभी ऐसा हुआ भी नहीं है कि हम हारे ना हो बराबरी पर होने के बाद, लेकिन वर्ल्ड कप से पहले निखिल जी ये कितना अहम है, कितना महत्वपूर्ण है इसे हमें जीतना और कैसे वो मोमेंटम हमें आगे ले जाएगा?
देखिए, आखिरी मुकाबला है विदेशी ज़मीन पे विश्व कप से पहले सईद भाई, तो बहुत ज़रूरी है जब आप ऐसी श्रृंखला जीतते हैं। और न्यूजीलैंड एक हमेशा भारतीय टीम का दौरा रहा है, जैसे ऑस्ट्रेलिया का रहा है।
जी।
हम लोगों ने वहाँ पे ज़्यादा श्रृंखलाएं जीती नहीं हैं। जब अभी ऑस्ट्रेलिया में जीत दर्ज की, एक दिवसीय श्रृंखला चार एक से जीते न्यूजीलैंड में, टी ट्वेंटी भी जीत जाएंगे तो एक टीम का जो मोमेंटम बना हुआ है, सपोर्ट स्टाफ का, सबका आत्मविश्वास बढ़ता है कि सब कुछ जो ट्राई किया जा रहा है वो सही खरे उतर रहे हैं, जिस खिलाड़ी को जो रोल दिया जा रहा है वो उसके ऊपर खरे साबित हो रहा है।
जी।
तो उस लिहाज से अगर श्रृंखला जीतते हैं तो आत्मविश्वास इस टीम का बहुत बढ़ जाएगा और बहुत बड़ी उपलब्धि होगी कि Virat Kohli टीम में नहीं होने के बावजूद आपने न्यूजीलैंड को उनके घर में हराया है।
ये बड़ी बात होगी। ठीक कह रहे हैं निखिल भाई आप। आ, लेकिन आपको लगता है कि जो ऑस्ट्रेलिया सीरीज से एक्सपेरिमेंट्स हो रहे थे वो पूरे हो चुके हैं और अब हमें एक इंटैक्ट एक मान के चलें ये हमारी टीम है, ये इलेवन है, ये सिक्सटीन है और उसके साथ वर्ल्ड कप की तैयारी करना चाहिए, या अभी आप, आपका मानना है कि और एक्सपेरिमेंट्स की ज़रूरत?
नहीं, देखिए टी ट्वेंटी के मामले में आपके अभी भी एक आधा थोड़े बहुत एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं, बट मैं मानता हूं जब ऑस्ट्रेलिया के साथ हम लोग घर में एक दिवसीय क्रिकेट खेलेंगे सईद भाई, तब आप वहां पे कोई भी आप एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते, क्योंकि उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि पांच मैच रह जाएंगे।
जी
पांच मैच का मतलब है कि जो आपके विश्व कप में पहले ग्यारह में खेलने वाले हैं उन खिलाड़ी को आप इकट्ठा खिलाइए, उस खिलाड़ी को मालूम तो होना चाहिए कि उस टीम में उस खिलाड़ी का रोल क्या है।
बहुत बढ़िया जी।
और एकदम से ऐसा तो है नहीं कि आप विश्व कप जैसे बड़े टूर्नामेंट में आप एक्सपेरिमेंट करते चले जाएंगे, कोई आप ऐसे खिलाड़ी को लेके जाएंगे जिसके पास अनुभव ना हो। हाँ, वो अलग बा, बात है कि एक कोई खिलाड़ी आपको ऐसा मिल जाए जो इतना प्रतिभा का धनी हो, जिसको अनुभव की ज़रूरत ना हो, वो मैं मानता हूँ वो समय चला गया।
जी।
तो ऑस्ट्रेलिया श्रृंखला जब घर में होएगी तो प्रयोग नहीं होगा। जो आपके पहले मैच 11 में इंग्लैंड में खेलेंगे विश्व कप, वही 11 उतरेंगे।
लेकिन दो दो खिलाड़ी निखिल भाई, कुलदीप को कल देखते हैं आप और विजय शंकर की भूमिका कैसे, क्योंकि बल्लेबाज के तौर पर उन्होंने खिलाया जा रहा है।
देखिए, उनको जब टीम में लाया गया था, अगर आपको याद हो कि जब हार्दिक टीम में नहीं शामिल थे और उनकी बैकअप में उनको लेके आए थे ऑस्ट्रेलिया के श्रृंखला में, उसके बाद न्यूजीलैंड में, उनसे लेकिन अगर आप गेंदबाजी नहीं करा रहे सईद भाई और आप उनको उस नंबर पे बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो मैं मानता हूँ बगैर उनका अनादर किए हुए उनका जो योगदान है, आप एक गेंदबाज को कुलदीप को खिला लीजिए, वो एक बेहतर विकल्प होगा, क्योंकि आपकी बैटिंग तो मजबूत है।
जी।
20 ओवर के मुकाबले में आप एक और विकेट टेकिंग बॉलर ले, ले डाल लेते हैं, वो आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। ज़रूरी नहीं है कि आप हर बारी 170 रन विपक्षी टीम के बनवाएं और फिर कहें कि हमारे पास एक अतिरिक्त बैट्समैन है तो हम उसको चेस करेंगे।
बिल्कुल।
स्कोरबोर्ड का दबाव जो है ना, वो बड़ी ख़राब सी चीज़ है। और अगर आप सात आठ बैट्समैन खिलाएंगे, सिर्फ 120 गेंदों का तो खेल है, मुश्किल से 15 गेंदें एक खिलाड़ी के लिए, आपकी टीम ऑल आउट नहीं होगी। हाँ, वो अलग बात है कि आप अगर पहले गेंदबाजी करते हैं, आपके पास एक गेंदबाज कम है, दूसरी टीम 190 बोर्ड पे लगा देती है, उसको चेस करने के लिए जल्दबाजी में, हबड़ा तबड़ी में आपको फिर भी परेशानी होगी, तो आपको एक अतिरिक्त गेंदबाज की ज़रूरत है।
जी। बहुत क्लियर कट निखिल भाई, अच्छा लगा। साफ तौर पर आपने कहा कि भैया कुलदीप को खिला लो, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो बने रहिए हमारे साथ <laughs> और आपसे बात करेंगे। लेकिन सीरीज जीतने के सपने को साकार करने का दारोमदार बहुत हद तक कप्तान रोहित शर्मा पर टिका हुआ है, क्योंकि विराट है नहीं, रोहित कप्तानी कर रहे हैं। पिछले मैच में रोहित ने तेज तर्रार हाफ सेंचुरी बनाई थी, सबसे ज़्यादा रन उन्होंने टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रनों का वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया था। तो आखिरी मैच में रोहित चल पड़े तो दौड़ पड़ेगी भारत की जीत की उम्मीद है और भारत जीतेगा ही। निखिल भाई, नाम ही काफ़ी है रोहित, ये रोहित फैक्टर कितना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और रोहित की मौजूदगी जो है कितना जोश भर देती है टीम।
बहुत बड़ा नाम है ये। और सईद भाई, इस खिलाड़ी का चलना भारतीय टीम लगभग वो अकेले ही मैच जिता देता है। अगर आप देखिए वो खड़े रहते हैं, वो जब उनको स्टार्ट मिलता है 20-30 रन का, तो उनकी पारी ऐसी होती है कि वो मैच को एक तरफा ही कर देते हैं। और वो बतौर कप्तान ये बात समझते भी हैं। अगर वो जल्दी आउट हो जाते हैं तो मध्यक्रम के ऊपर दबाव बहुत हो जाता है, क्योंकि आपके पास सिर्फ एक महेंद्र सिंह धोनी जैसा खिलाड़ी ही है जो मध्यक्रम में जिम्मेदारी और अनुभव की अगर आप बात करें, दबाव बहुत हो जाता है अगर आप बड़े स्कोर का पीछा कर रहे हैं।
जी।
शिखर 20-20 30-30 रन बना रहे हैं, लेकिन उस पारी को बड़े स्कोर में नहीं तब्दील कर पा रहे। तो मैं मानता हूँ उनका खड़ा होना टीम के लिए बहुत ज़रूरी है। और फ़र्क ये होता है जब वो आउट हो जाते हैं ना, तब एक न्यूजीलैंड का गेंदबाज का दिल बड़ा हो जाता है। वो समझता है कि अब अगर मैंने अब बॉल दो जगह तीन टप्पे मतलब दो तीन गेंदें सही टप्पे पे गिरा दी, सही ठिकाने पे, तो मैं विकेट निकाल सकता हूँ।
जी।
तो वो मानसिकता चेंज करने के लिए बहुत ज़रूरी है रोहित खड़ा रहे कि वो गेंदबाज डरता रहे कि इनको अच्छी बॉल भी डालूंगा तो ये बाहर मार देता है।
बिल्कुल।
ये फ़र्क है।
लेकिन निखिल भाई, एक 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 बड़ा इंटरेस्टिंग कॉम्बिनेशन है अपनी टीम में। विराट हैं, ज़बरदस्त अग्रेसिव हैं, युवा हैं, ज़बरदस्त फिट हैं और साथ ही साथ बेहद एक्सपीरियंस्ड कैप्टन कूल भी हैं, जिन्हें धोनी को हम कहा करते थे। कूल आज भी हैं, धोनी रिदम में आ गए हैं, फॉर्म में आ गए हैं, फिर से चलने लगे हैं। ये दोनों का कॉम्बिनेशन आपने भी जिक्र किया कि कितनी हेल्प करेगा कल भी और आगे भी।
देखिए, टीम में महेंद्र सिंह धोनी का होना बहुत फ़र्क डालता। मैं आपको पहले गेंदबाजी के लिहाज से बताता हूँ, जितनी सफलता हमारे स्पिनर्स को मिलती है ना, अगर आप स्टंप माइक से महेंद्र सिंह धोनी की आवाज़ सुने तो वो हमेशा हर गेंद के बाद टिप्पणी करते रहते हैं।
जी। हम्म। <laughs>
कौन सा खिलाड़ी जब बैटिंग कर रहा होता है कि आगे नहीं डालना है इसको, इसको धीरे डालना है, ये तेरे को इधर मारने के लिए नाप रहा है, तो एक गेंदबाज को वो गेम में रखते हैं, चौकन्ने रखते हैं।
अच्छा जी।
बैटिंग के लिहाज से पिछले मैच में आपने देखा होगा जब ऋषभ पंत बैटिंग कर रहे थे, उन्होंने एक आधा शॉट थोड़ा अटपटा सा मारा था, जब दो खिलाड़ियों के बीच में गेंद गिर गई थी, बच गए थे, आउट नहीं हुए, तुरंत हर दूसरी गेंद या तीसरी गेंद पे जाके वो बता रहे थे, समझा रहे थे कि कैसे खेलना है।
हम्म।
बहुत ज़रूरी है गेम के सिचुएशन को रीड करो। इस समय ये बड़े शॉट्स खेलने की ज़रूरत नहीं है, 160 रन बोर्ड पे लगाने हैं। जिस तरीके का स्टार्ट मिला है, रोहित और शिखर ने आपको मैच एक तरफा कर दिया, अब आप आउट हो जाओगे तभी विपक्षी टीम जो है वो मैच में आएगी। तो ये योगदान जो है ना उनका मध्यक्रम में ये अनुभव से आता है। इनका बीच में खड़े रहना, चाहे आप विकेट के पीछे विकेट कीपिंग कर रहे हो या जब बैटिंग कर रहे हो, युवा खिलाड़ी को साथ खिलाने के लिए बहुत फर्क पड़ता है।
तो धोनी का फ़ायदा हमें सीधे सीधे मिल रहा है, लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं कि विराट और धोनी धोनी जो हैं वो आमने सामने हैं, धोनी के मन में कुछ चल रहा है, विराट को कुछ उनसे सलाह मशवरा करना चाहिए लेकिन नहीं कर रहे हैं, अपने फैसले ले रहे हैं, धोनी को लगे कि भाई ये क्या कर रहे हैं। निखिल भाई, हम आगे भी आपसे इस पर ज़रूर बात करेंगे, लेकिन कल हमें जीतना है। जाने से पहले हम आपको जल्दी से बता दें कि Aaj Ka Agenda बस सबसे कुछ देर बाद यूट्यूब पर स्पोर्ट्स तक आठ बजे जरूर देखिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। क्या न्यूजीलैंड में पहली बार T20 series जीतेगी Team India? ये हमारा सवाल है। सवाल आप खूब पूछिए, लेकिन सब्सक्राइब सबसे पहले कीजिए स्पोर्ट्स तक को।